पूरी दुनिया लोगों को Impress करने में लगी हुई है। हमारा पूरा समाज, हमारा पूरा कंट्री सिस्टम, सब कोई जितने भी एफर्ट कर रहे हैं वो सब लोगों को Impress करने के लिए कर रहे हैं। पर क्या हमें लोगों को Impress करना चाहिए? अगर नहीं तो फिर हमें किसे Impress करना चाहिए? मुझे लगता है सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हमारे लिए जो बंदा है, हमारे लिए जो इंसान है, हमें सबसे ज़्यादा उसको Impress करना चाहिए। कौन है हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट? हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हमारा फ्यूचर सेल्फ, हम खुद हैं। आज से पाँच साल बाद जो फरहान होगा, मुझे उसको Impress करना चाहिए। मुझे उसको Impress करने के लिए जितनी भी हो सके एफर्ट उतना करना चाहिए। एलेक्स हॉर्मोजी भी यही बात कहते हैं। वो कहते हैं कि आपका जो फ्यूचर सेल्फ है, आपको अपना पूरा एफर्ट उसको Impress करने में लगाना चाहिए, क्योंकि वो आगे चलकर आपको थैंक यू कहेगा, अपने पास्ट को थैंक यू कहेगा कि तुमने मुझे Impress करने के लिए ये ये किया, थैंक यू. और आपको खुद पे प्राउड फील होगा। जब आप फ्यूचर में जाओगे, आगे जाओगे, तो आपको अपने पास्ट को देखकर प्राउड फील होगा कि मैंने अपने लिए इतना कुछ किया, मुझे इस बात पे फ़ख्र है, मुझे इस बात पे गर्व है। पर बहुत ही दुख की बात यह है कि लोग ऐसा सोचते ही नहीं हैं। उनके अंदर एक बीमारी और एक रोग लगा हुआ है, जिसको आपने भी सुना होगा कि सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। और ये बात आपने सुनी होगी कि दुनिया में मिलियंस ऑफ ड्रीम्स और कितने सारे ख्वाब, करोड़ों ख्वाब दफन हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, सिर्फ इस बात से, इस डर से कि मैंने अगर ये काम कर लिया, ये एक्शन ले लिया, तो पता नहीं लोग मुझे क्या कहेंगे। और मैं भी यूट्यूब पे जो ये सब जो बातें बोलता हूँ, मुझे भी बहुत सारे लोग बोलते हैं कि फालतू का ज्ञान देते रहते हो, खुद के अंदर तो कुछ है नहीं, फालतू का बोलते रहते हो। पर मुझे पता है कि इन सब बातों से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, और मैं जानता हूँ कि इन सब बातों से मैं कितना इम्प्रूव हो रहा हूँ और मैं कहाँ पहुँच रहा हूँ, कहाँ जा रहा हूँ और क्या कर रहा हूँ। सो आपको लोगों की बात पे ध्यान नहीं देना है, आपको उन लोगों को Impress नहीं करना है। आपको अगर Impress करना है तो ख़ुद को Impress करना है, क्योंकि इससे आपकी लाइफ मीनिंगफुल बनेगी, आपको लगेगा कि मैंने लाइफ में कुछ किया है। That's all, thank you so much.